कल मैंने Instagram पे एक छोटा सा क्यू एन ए का सेशन रखा था, जहां पर आप काफ़ी सारे लोगों ने काफ़ी सारे सवाल पूछे थे और उन सभी सवालों में से एक सवाल काफ़ी कॉमन था और वह था how to learn English, English कैसे सीखें। दोस्तों, मेरा मानना यह है कि आपका यह सवाल ही गलत है, क्योंकि यह सवाल कोई मीनिंग नहीं बनाता है, बिल्कुल ही कोई सेंस नहीं रखता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों, जब तक आप इंग्लिश सीख नहीं जाते तब तक आपका यह सवाल सवाल ही रहने वाला है। चाहे कोई आपको कितना भी टिप्स दे दे, कोई आपको कह दे कि आप इतनी vocabulary याद कर लो, इतने आप स्ट्रक्चर्स याद कर लो, इतने आप प्रैक्टिस कर लो, आपको इंग्लिश आ जाएगी। लेकिन दब, लेकिन असल में जब तक आप इंग्लिश सीख नहीं जाते, आपका यह सवाल स्टिल सवाल ही रहेगा। आप पूछते रहोगे how to learn English. दोस्तों, अगर आप वाकई में इंग्लिश सीखना चाहते हो तो यह सवाल आप खुद से पूछो, खुद से पूछो, how can I learn English, what can I do in order to learn English. दोस्तों, अगर आप तैयार नहीं हो सीखने के लिए तो चाहे भगवान ही क्यों ना आ जाए इस धरती पर, आपको चाहे कितनी भी सिखाने की कोशिश करे आप सीख नहीं पाओगे। लेकिन अगर आपने सीखने का एक बार मन बना लिया, आपने ठान लिया, आपने सोच लिया कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे सीखना है, फिर कोई आपको रोक नहीं सकता। बढ़ते हैं हम लोग आज का लेसन स्टार्ट करते हैं, आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिकेत कुमार, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका angreji sikho YouTube channel पे। और आज की क्लास में मैं आपको I, we, you, they, he, she, it इन सब के प्रयोग के बारे में बताऊंगा। और इससे पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों, इस वीडियो को अंडर एस्टिमेट बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि I, we, he, she, it इन सब का प्रयोग करना तो मैं ऑलरेडी जानता हूँ, लेकिन दोस्तों मैं भी श्योर हूँ कि इस वीडियो से आप लोग ज़रूर कुछ नया सीख कर ही जाओगे।
आई का मतलब होता है मैं। जब भी आपको खुद के बारे में बताना हो तो आप इंग्लिश में आई का यूज़ करोगे। वी का मतलब होता है हम या हम लोग। यू का मतलब होता है तुम या तुम लोग। यह पर्सन एक भी हो सकता है, एक से अधिक भी हो सकता है। दोनों के लिए ही आपको यू का ही यूज़ करना है। दे का मतलब होता है वे या वे लोग। ही का मतलब होता है वह, जो कि मेल के लिए इसका उपयोग किया जाता है।
शी का मतलब होता है वह, जो कि फीमेल के लिए यूज़ किया जाता है। इट का मतलब भी होता है वह, जो कि यह किसी निर्जीव वस्तुओं के लिए या फिर छोटे छोटे क्रिएचर्स के लिए, या आप इट का प्रयोग करके आप समय, दिन, महीना, कोई मौसम आदि बता सकते हो। आई के साथ आप प्रेजेंट टेंस में एम का प्रयोग करोगे, पास्ट टेंस में आप वॉज का प्रयोग करोगे और फ्यूचर टेंस में आप शैल का प्रयोग करोगे और पॉजिटिव केस में आप हैव का प्रयोग करोगे। पॉजिटिव क्या होता है? जब भी किसी सेंटेंस से अधिकार का पता चले, जैसे मेरे पास एक कार है तो मैं कार को पजेस कर रहा हूँ, मतलब मेरा कार पे अधिकार है, तो इस तरह के सेंटेंस में आपको हैव का प्रयोग करना है। वी के साथ आर का प्रयोग करोगे प्रेजेंट टेंस में, पास्ट में वर, फ्यूचर में शैल और पॉजिटिव में हैव. यू के साथ आर, पास्ट में वर, फ्यूचर में विल और पॉजिटिव में हैव. दे के साथ आर, पास्ट में वर, फ्यूचर में विल एंड पॉजिटिव में हैव. ही के साथ प्रेजेंट में इज, पास्ट में वॉज एंड फ्यूचर में विल एंड पॉजिटिव में हैज। शी के साथ इज, पास्ट में वॉज, फ्यूचर में विल एंड पॉजिटिव में हैज। इट के साथ इज, प्रेजेंट में, पास्ट में वॉज, फ्यूचर में विल एंड पॉजिटिव में हैज। जब कोई एक व्यक्ति या वस्तु या फिर कोई ऐसी चीज़ रहे जिसको आप गिन नहीं सकते हैं, उसके साथ आप प्रेजेंट में इसका प्रयोग करोगे, पास्ट में वॉज, फ्यूचर में विल एंड पॉजिटिव में हैज। जब व्यक्ति एक से अधिक रहे, जब कोई व्यक्ति या वस्तु एक से अधिक रहे तो उसके लिए आप प्रेजेंट में आर का यूज़ करोगे, पास्ट में वर, फ्यूचर में विल एंड पॉजिटिव में हैव. अब आप लोग कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस को देख लीजिए जो कि डेली यूज के जो सेंटेंसेस होते हैं उन्हीं पे बेस्ड है। मैं तैयार हूँ, I am ready. Sentence यहाँ पर प्रेजेंट में है इसलिए एम का यूज़ किया गया है। मैं तैयार था, यह सेंटेंस पास्ट में है इसलिए हम लोग वॉज का यूज़ करके सेंटेंस बनाएंगे, आई वॉज रेडी। मैं तैयार रहूँगा, यह सेंटेंस फ्यूचर में है इसीलिए आई विल बी रेडी।
हम लोग मजबूर हैं। We are helpless. तुम समझदार थे। You were sensible. वह एक शिक्षक बनेगा। He will be a teacher. वह अनपढ़ थी। She was illiterate. पानी गंदा है। The water is dirty. वे लोग उग्रवादी थे। They were militants. हम लोग किराएदार हैं। We are tenants. वह नशे में धुत रहेगा। He will be inebriated. आज रविवार है। It is Sunday today. जोर से हवा चल रही थी। It was blowing hard. उन लोगों के पास बहुत पैसे हैं। They have enough money. उसे जरा भी घमंड नहीं है। He has no pride. Mohan के पास एक सुंदर कार है। Mohan has a beautiful car.
अब मैं आपको इंग्लिश के गुड मैनर के कॉन्सेप्ट के बारे में समझाऊंगा। बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, मात्र दो चीज़ें यहाँ पर समझने को है। अगर आप समझ गए तो चीज़ें आसान है, नहीं समझे तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्यों? क्योंकि इस प्रकार के जो सेंटेंस होते हैं आम बोलचाल में काफ़ी ज़्यादा बार उपयोग किए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर मैंने इसे कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए एक एग्जाम्पल लिए हैं। इस एग्जाम्पल को आप ध्यान से देखिएगा। पहला सेंटेंस है मैं, तुम और वह तैयार है। इसे इंग्लिश में दो तरीके से लिखा गया है, I, you and he are ready. दूसरा सेंटेंस है you, he and I are ready. I, you and he are ready पहला सेंटेंस। दूसरा sentence you, he and I are ready. आपको बताना है कि कौन सा सेंटेंस सही है। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि पहला सेंटेंस सही है क्योंकि आई के, मैं के अनुसार आई, तुम के अनुसार यू और वह के अनुसार ही का प्रयोग किया गया है और उसके बाद आर का भी यूज़ किया गया जो कि बिल्कुल सही है और तैयार के लिए होता है रेडी। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि पहला सेंटेंस सही है, लेकिन दोस्तों पहला सेंटेंस गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि पहला सेंटेंस इंग्लिश के गुड मैनर के फॉलो नहीं कर रहा है। अब गुड मैनर का कॉन्सेप्ट क्या है? इसमें दोस्तों आपको रिस्पेक्ट देना होता है, दूसरे लोगों को रिस्पेक्ट देना होता है। अगर आप सेंटेंस में हो तो आपको रिस्पेक्ट देनी है।
अब यहाँ पर दोस्तों रिस्पेक्ट पहले किसको देनी है, क्योंकि यहाँ पर यू भी है और वह भी है। तो दोस्तों जो आपके सबसे पास में रहेगा, जो सबसे करीब में रहेगा, सबसे पहले रिस्पेक्ट आप उन्हीं को दोगे। जैसे यू, जैसे मैं, मेरे सबसे नज़दीक में कौन है? यू, तुम, तुम ही तो हो, आप है। तो यू, आई के करीब में यू है, तो सबसे पहले आई किसको रिस्पेक्ट देगा? यू को रिस्पेक्ट देगा। उसके बाद ही है वह, वह थोड़ा सा दूर में, तो उसके बाद ही को रिस्पेक्ट देगा। तो यहाँ पर you, he and I are ready. Concept कितना छोटा सा है, बहुत ही और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो ये कॉन्सेप्ट है। और यहाँ पर देखिए एक और चीज़ समझिए, काफ़ी सारे लोग आर के बदले में एम का यूज़ कर देंगे। अगेन यहाँ पर एम का आप यूज़ करोगे तो सेंटेंस आपका गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि मैंने आपको बताया कि जब सेंटेंस में दो व्यक्ति रहेगा या दो से अधिक रहेगा तब आर का यूज़ होगा। प्रेजेंट टेंस में, पास्ट टेंस में वर का यूज़ करेंगे, है ना। तो यहाँ पर आर का यूज होगा, एम का यूज़ करना गलत हो जाएगा और यह सेंटेंस सही है क्योंकि यह सेंटेंस गुड मैनर के कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रहा है। गुड मैनर का दूसरा कॉन्सेप्ट है कि अगर आप कुछ चीज़ें स्वीकार कर रहे हो, यानी अपनी गलतियों को स्वीकार कर रहे हो, कोई चीज़ें कन्फेस कर रहे हो, तो सबसे पहले आपको खुद को रखना पड़ेगा। यानी सबसे पहले आई आएगा, उसके बाद आपके जो क्लोज रहेगा यानी यू आएगा और उसके बाद ही आएगा। यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, देख, देख लीजिए, तुमने, उसने और मैंने पाप किया। अब यह अरेंजमेंट हिंदी में जैसे तैसे है, लेकिन इंग्लिश में आपको हमेशा सही अरेंजमेंट बना करके लिखनी है। सबसे पहले जब भी आपको कोई चीज़ें कन्फेस करनी हो, गलतियाँ स्वीकारनी हो, तो यहाँ पर सबसे पहले आई का यूज़ करोगे। सबसे पहले आप खुद को रखोगे कि हाँ भाई मैं था, मैंने ऐसा काम किया था, खुद को रखना पड़ेगा, आप दूसरों को नहीं कर सकते हो ना, है ना। तो I, you and he made a sin. अगर आपको मेरा प्रयास पसंद आ रहा है, वीडियो अच्छी लग रही है, इस क्लास से आपको कुछ नई चीज़ें सीखने को मिली है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। और अगर आप शुरू से इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप कमेंट करके अपनी राय या आपके कोई भी डाउट्स है तो वो सारी चीज़ें हमें पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।